हेलो स्टूडेंट, ABHI CLASSES में आपका स्वागत है। और आज मैं क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, जो बच्चे क्लास टेंथ में इस बार एग्जाम देने वाले हैं 2022 में, उनके लिए जो jac Board, jac Board ने जो मॉडल सेट दिए हैं वो उन पाँच मॉडल सेट को मैं कवर कराऊंगा। आज मैं फर्स्ट मॉडल को डिस्कस करूंगा। अगर आपको दिक्कत हो रही है मॉडल सेट को बनाने में, या तो जो भी बुक आप तैयार कर रहे हैं, जिस बुक से भी पढ़ रहे हैं, उसके लिए कोई टेंशन नहीं है। जो भी हम अभी मॉडल सेट आपको बताएंगे, एक एक करके सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएगा और कैसे एग्जाम में लिखना वो भी सारी चीज़ मैं क्वेश्चन के साथ सॉल्व करते चलूँगा। ठीक है, तो देख सकते हैं हमारे पास ये एक मॉडल सेट का बुक है। ठीक है, तो ये जो मॉडल सेट दिया है इनका सॉल्यूशन है, हम लोग अपना सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शन ए, आज हम लोग सेक्शन ए को पढ़ेंगे। ठीक है, सेक्शन ए में क्या कह रहा है, बिंदु माइनस पाँच और सात तथा माइनस थ्री, माइनस वन और थ्री के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। क्लियर है? तो क्या करना आपको यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले कि हमारे पास जो क्वेश्चन दिया गया, क्या दिया गया, दो पॉइंट्स दिया हुआ है। ए एक यहाँ पे पॉइंट्स दिया है और दूसरा यहाँ पे हमारा बी पॉइंट्स दिया है। ओके, तो इन दोनों पॉइंट्स में पहला पॉइंट्स हम लोग को दिया है माइनस फाइव और सेवन, और दूसरा पॉइंट्स कितना दिया है माइनस वन और थ्री, ये दो पॉइंट्स दिया है। अब इनके बीच की दूरी बोल रहा है, तो आपने दूरी फॉर्मूला पढ़े होंगे। चलिए हम लोग देखते हैं। ये पहले वाले होता है एक्स वन और ये होगा वाई वन, फिर इधर हो जाएगा ये एक्स टू और ये हो जाएगा मेरा वाई टू। क्लियर है? अब दूरी सूत्र यहाँ पे फॉर्मूला लगाना, दूरी सूत्र से, दूरी सूत्र से क्या है हमारा ए बी की दूरी निकालना है। किसका निकालना है, ए बी। तो यहाँ पे ए बी करना है और इसका फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, यहाँ लिख सकते हैं X two minus X one का होल स्क्वायर करना है, ये फॉर्मूला आता है। फिर Y two minus Y one का होल स्क्वायर करना है, ये इसका फॉर्मूला है। अब आप यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए। अब यहाँ देखिए एक्स टू, एक्स टू की बात की है, एक्स टू मेरा कितना है माइनस वन, तो यहाँ पे हम लोग माइनस वन करेंगे, यहाँ पे माइनस है। फिर एक्स वन, एक्स वन क्या है माइनस, माइनस वन, माइनस फाइव है, तो ये माइनस और ये माइनस दोनों क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। प्लस कितना लिखेंगे फाइव, इसको कर देंगे whole square plus Y two, Y two हमारा कितना देखिए ये वाई टू मेरा कितना है थ्री, तो यहाँ पे आपको क्या करना है थ्री लिखना है। फिर माइनस है और वाई वन मेरा सेवन है, ये वाई वन लिखना है तो माइनस सेवन कर देंगे, उसका होल स्क्वायर, और ये अंडर रूट है तो अंडर रूट इस तरह का आपको दे देना। अब यहाँ पे देखिए माइनस वन और प्लस फाइव, तो यहाँ पे देखिए प्लस और माइनस हो जाएगा माइनस, और बड़ा साइन क्या है प्लस का है तो ये प्लस ही होगा। पाँच में एक को घटा देंगे कितना होगा चार, चार का स्क्वायर कर दीजिए प्लस, फिर यहाँ पे तीन में सात को घटाना है, प्लस माइनस माइनस ही होगा, लेकिन बड़ा के पीछे कौन सा साइन माइनस का, तो माइनस लगा देंगे, और सात में आप तीन घटा दो कितना होगा चार, इसका स्क्वायर कर दो क्योंकि स्क्वायर था तो स्क्वायर कर देंगे। फिर ये अंडर रूट करना है, अब यहाँ पे देखिए आप क्या कर सकते हैं कि चार का स्क्वायर करेंगे कितना होगा सोलह प्लस माइनस चार का स्क्वायर। देखिए किसी भी संख्या का स्क्वायर करोगे माइनस हो या प्लस, वो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो चार का स्क्वायर करेंगे प्लस चार हो जाएगा और चार का स्क्वायर करेंगे सोलह। यहाँ पे आप देख सकते हैं सोलह और सोलह कितना हो गया बत्तीस। अब बत्तीस को आप क्या लिखोगे, यहाँ पे देखिए चार गुने चार, चार चौक सोलह गुने दो और ये रूट में है। अब यहाँ पे देखिए दो चार है, एक क्या हो जाएगा बाहर निकल जाएगा और एक रूट है, एक दो है तो रूट के अंदर हो जाएगा, जो हमारा आंसर हो जाएगा फोर रूट टू। तो उम्मीद करते हैं कि ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन वन मार्क्स के पूछेंगे। क्लियर है? अब चलिए हम लोग दूसरे नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन सेक्शन ए का ही है, कह रहा है साइन ए बराबर थ्री बटे फोर तो कॉस ए और टेन ए का मान निकालना। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन दिया है कि साइन ए बराबर हमारा क्या है थ्री बाय फोर और हम लोग को फाइंड क्या करना है, वह निकालना क्या है, हम लोग को बोल रहा है कॉस ए और टेन ए, इन दोनों का वैल्यू निकालना है, कॉस ए और टेन ए का मान निकालना है। तो कैसे करेंगे, सिंपल सा देखिए, अगर यहाँ पे ए का फॉर्म में दिया है, थीटा मेरा ए है, यहाँ पे भी ए है, यहाँ पे भी है, जब थीटा हमारा ए ही है तीनों में तो हम लोग यहाँ पे ट्रायंगल नहीं बनाएंगे। दूसरा नंबर क्वेश्चन, तो हम लोग यहाँ पे करेंगे साइन ए बराबर हम लोग को दिया है, साइन ए बराबर अब लिखना है क्या हुआ तीन बटे चार है, ये हम लोग को दिया है, लेकिन हम लोग जानते हैं क्या लिखेंगे, हम जानते हैं, हैं कि साइन थीटा बराबर क्या होता है पी बटे एच, यही होता है पी बटे एच। अब देखिए पी जो है ऊपर में है, यहाँ पे तीन पी के जगह है, तो पी इक्वल टू क्या करेंगे थ्री के लिखेंगे, के लिखना जरूरी है क्योंकि ये एक कांस्टेंट है, यहाँ पे ऊपर में तीन है, यहाँ पे पी है, तो पी बराबर तीन हो गया, और नीचे हमारा एच है और यहाँ पे कितना है फोर, यहाँ पे लिखेंगे फोर के। अब हम लोग को निकालना क्या, पी और एच दिया हुआ है, हम लोग को निकालना है बी, बी का वैल्यू क्या होता है। आपने अगर ये चैप्टर ट्रिग्नोमेट्री का है, अगर आपने इसको पढ़े होंगे तो आप पाइथागोरस परिमेय, पाइथागोरस परिमेय से आप जानते होंगे, क्या जानते होंगे कि बी निकालने का होता है under root H square minus P square. Okay, अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, एच हमारा कितना दिया फोर के, तो यहाँ पे फोर के का स्क्वायर कर देंगे, प्लस पी हम प्लस माइनस नहीं है, सॉरी माइनस है, पी हमारा कितना दिया थ्री के, थ्री के का होल स्क्वायर कर देंगे। अब यहाँ देखिए फोर के का स्क्वायर कितना होगा सोलह, सोलह के स्क्वायर लिखना है, माइनस थ्री का स्क्वायर क्या करेंगे नाइन के स्क्वायर।
अब यहाँ पे देखिए सोलह में नौ घटाएंगे कितना होगा, सेवन, सेवन के स्क्वायर, और ये रूट है, रूट कर देना, दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे सेवन के, ठीक है, अब हम लोग को इससे भी हटाना है तो देखिए रूट सेवन का रूट सेवन ही हो जाएगा, के स्क्वायर का क्या होगा, के होगा। तो हम लोगों ने क्या देखें कि यहाँ पे हमारा पी, बी और एच तीनों निकल गया। अब हम लोग को निकालने बोला था, क्या निकालने बोला था, कॉस ए का मान क्या होगा, कॉस ए, कॉस ए का मान क्या होगा, पी बी बटे एच होता है, क्या होता है, बी बटे एच। और अभी हम आपको बताएं ये तो आपका पी नि-, बी निकला, और पी हम लोग को दिया हुआ था क्या, थ्री के, और एच हम लोग को दिया था फोर के, ये दिया था, इतना ही हम लोग का। अब यहाँ पे देखिए अगर बी की बात करें तो बी हमारा कितना है, रूट सेवन के, और एच हमारा कितना है, फोर के। अभी के के कैंसिल कर देंगे तो रूट सेवन बाई क्या होगा, फोर। क्लियर। अब देखिए हम लोग यहाँ पे निकाल लेंगे, दूसरा हम लोग को बोला था टेन ए का वैल्यू निकालने के लिए, टेन ए, टेन ए को हम लोग क्या लिखेंगे, बी बाय पी। अब बी के वैल्यू अगर देखा जाए तो रूट सेवन के है, और सॉरी पी, पी हमारा कितना दिया थ्री के, और बी हम लोग निकालें रूट सेवन के। अभी के के कैंसिल आउट कर दीजिए तो थ्री बाई रूट से सेवन आ जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये दो क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया समझ में आ गया होगा। अब जो आगे हम लोग क्वेश्चन करेंगे तीसरा नंबर क्वेश्चन, ठीक है, चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। अब यहाँ पे थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मान ज्ञात कीजिए। क्या बोल रहा है, मान ज्ञात कीजिए। किसका मान ज्ञात करना है, two tan square forty five, फिर कॉस स्क्वायर थर्टी और माइनस साइन स्क्वायर सिक्सटी। इसका क्या कर रहा है, मान ज्ञात करना है, वैल्यू निकालना है। तो कैसे निकलेगा, सबका वैल्यू आपको पता होना चाहिए, ठीक है। टू टेन स्क्वायर टू है into tan square forty five, तो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू कितना आता है वन, तो वन का स्क्वायर कर दीजिए, plus cos square thirty, cos square thirty, cos thirty का value root three by two होता है, टू लिख देना, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देना है, माइनस साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी का value root three by four two होता है, टू लिख देना, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देना। अब यहाँ देखिए दो गुने एक का स्क्वायर कितना हो गया एक, प्लस रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे कितना थ्री, और दो का स्क्वायर करेंगे कितना होगा चार, फिर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे कितना थ्री, दो का स्क्वायर करेंगे चार। अब यहाँ देखिए ये दोनों कट जाएगा तो दो को एक से गुना करेंगे कितना होगा दो हो जाएगा, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा थ्री नंबर का। उम्मीद करते हैं कि ये भी आपका थ्री नंबर क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। जैसे हम बना रहे हैं ऐसे ही आप एग्जाम में बनाते जाइएगा। अब देखिए fourth number question, fourth number question क्या कह रहा है, यहाँ पे बोल रहा है सिद्ध की, सिद्ध करे। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या रहा है, सिद्ध करे। क्या करने बोल रहा है, कॉस थर्टी एट डिग्री और cos fifty two degree minus sine thirty eight फिर क्या आ रहा है into sine fifty two equal to क्या है, जीरो। आपको क्या करना है, ये इधर वाले को हम लोग एल एच एस बोलते हैं, एल एच एस ले लेना है, cos thirty eight cos fifty two minus sine thirty eight और साइन फिफ्टी टू, ये एल एच एस ले लिए। अब यहाँ पे देखिए कि कॉस अड़तीस और कॉस बावन ये दोनों मिला के क्या होगा, नब्बे हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए साइन अड़तीस साइन बावन है, तो आप क्या करो कि इधर वाले दोनों का वैल्यू चेंज कर दो। क्या करो, देखो कॉस अड़तीस है, कॉस अड़तीस को लिख सकते हैं नब्बे माइनस बावन, नब्बे में अगर बावन घटाएंगे तो क्या होगा, अड़तीस होगा, इंटू फिर कॉस बावन है, कॉस बावन को भी नब्बे माइनस अड़तीस कर देंगे, अगर नब्बे में अड़तीस घटाएंगे तो कितना होगा, बावन। और इधर जैसे है एज it is लिए, साइन अड़तीस है रहने दीजिए, साइन बावन है तो इसको भी रहने दीजिए, कोई दिक्कत। अब देखिए कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, sine theta, sine theta, theta कितना बावन, तो बावन बावन लिख देंगे। कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, साइन क्या होगा, थीटा मेरा अड़तीस है, अड़तीस लिख दो, माइनस साइन अड़तीस इंटू साइन बावन, क्लियर है। अब देखिए यहाँ साइन बावन, इधर भी साइन बावन, साइन अड़तीस, इधर भी साइन अड़तीस, दोनों मतलब क्या हो गया, बराबर हो गया। अब घटाएंगे तो दोनों क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यही तो हम लोग को आर एच एस में प्रूव्ड करना था, ये आर एच एस मेरा क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। तो ये हमारा हो गया फोर्थ नंबर क्वेश्चन। अब आते हैं हम लोग फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है। यहाँ पे बोल रहा है कि साठ सेंटी सात सेंटीमीटर त्रिज्या तथा पांच सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंब वृत्त बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। बेलन का क्या आयतन ज्ञात करने बोला है, बस आपको कुछ नहीं करना है। हम लोग को, को यहाँ पे फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या है, त्रिज्या दिया हुआ है, त्रिज्या यहाँ पे हम लिखना है दिया है त्रिज्या, त्रिज्या को आर से डिनोट करते हैं, आर कितना दिया है सेवन सेंटीमीटर, ओके। उसके बाद हम लोग को बेलन का क्या दिया हुआ, ऊंचाई दिया हुआ, ऊंचाई, ऊंचाई कितना दिया है पांच, इसको एच मान लेते हैं, बेलन का ही सारा चीज दिया हुआ है। तो अब लिखिएगा लंब वृत्तीय बेलन का आयतन, दिख रहा है यहाँ पे हम लोग आयतन कितना होता है, इसका होता है पाई आर स्क्वायर एच। ये फॉर्मूला आपको याद रखना चाहिए कि बेलन का जो आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. पाई का वैल्यू हम लोग को नहीं दिया है तो बाईस बटे सात लेना, जब तक आपको वैल्यू नहीं दिया रहेगा तब तक आप बाईस बटे सात ले सकते हैं गुणे आर हम लोग को दिया कितना सात, सात का स्क्वायर कर देना इंटू एच हम लोग को कितना दिया पांच, पांच कर देना।
आप इसको ये दोनों को गुना करते हैं, बाईस गुना पाँच करेंगे एक सौ दस गुने सात का स्क्वायर है तो दो बार आप सात लिख सकते हो, स्क्वायर है तो बटे नीचे सात है सात हो गया। अब ये सात सात कैंसिल। अब यहाँ पे देखिए, अब 110 गुना क्या हो गया सात। अब आप क्या करो, एक सौ सात, एक सौ दस को सात से गुना करोगे सात सौ क्या होगा सात सत्तर। और हमेशा याद रखिए आयतन का जो एसआई यूनिट होता है सेंटीमीटर क्यूब होता है, तो इसको आप क्या करोगे सेंटीमीटर क्यूब में लिखोगे। क्लियर है? तो ये फाइव नंबर क्वेश्चन था। अब देखिए six number question, six number में क्वेश्चन में क्या कर रहा है, माध्य, देखिए माध्यक, माध्य, माध्यिका तथा बहुलक, बहुलक के बीच क्या बोल रहा है, संबंध बताइए, संबंध बताइए। बहुत ही इजी है। देखिए ये एक फॉर्मूला है, तो इसको सिंपल सा ये आंसर इसका जो होगा इसको याद कर लीजिएगा। थ्री माध्यक बराबर होता है बहुलक जोड़ दो माध्य, बस इतना ही करना है, तो एक मार्क्स आपको मिल जाएगा। सिक्स नंबर समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग seven number. Seven number question में क्या कह रहा है कि यहाँ पे हम आपको क्वेश्चन भी पढ़ा देते हैं। क्या बोल रहा है, बोल रहा है एक पासे को एक बार फेंका जाता है। अगर आप एक पासा है, ठीक है, उसको आप एक बार फेंकोगे तो निम्नलिखित में प्राप्त करने वाली प्रायिकता ज्ञात करना है कि कितने बार विषम संख्या है, कितने बार सम संख्या आएंगे अगर एक पासे को फेंकेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको दूसरे पेज पे ले जाता हूँ और इनको अच्छे से मैं समझाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। अब देखिए सिक्स नंबर है एक पासा। पासा जानते हैं कैसा है, तो पासा इस तरह का होता है जिसको हम लोग लूडो कहते हैं। ये पासा है, ठीक है। इधर अगर छः है, इस तरह छः नंबर लिखा होगा, इधर एक नंबर होगा, इस तरह करके चार रहेगा, तीन रहेगा, इस तरह का कुछ नंबर रहेगा, ठीक है। तो ये पासा है। अगर एक पासे में अगर देखोगे तो क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर होता है। एक पासे में कितना होता है, छः नंबर होता है। तो आप यहां से स्टार्ट करोगे, आंसर करोगे कुल परिणाम, कुल संभव परिणाम की संख्या, कुल संभव परिणामों की संख्या कितना होगा। अभी हम जस्ट आपको बताएं कि यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः तक रहेगा, तो कुल संभव परिणाम कितना, छः है, क्यों एक दो तीन चार पाँच छः कुल संभव परिणाम है। अब यहाँ पे बोलता है विषम संख्या, कुल विषम संख्या, विषम पहला क्वेश्चन बोल रहा है विषम संख्या, तो यहाँ पे लिखेंगे कुल विषम संख्या। अब यहाँ पे देखिए विषम संख्या किसको कहते हैं, जो दो से भाग ना हो, तो एक एगो एक आएगा, एगो तीन आएगा, एगो पांच आएगा, तो कुल विषम संख्या कितना है, एक दो तीन, तो यहाँ मतलब एक तीन और पांच, ये विषम संख्या टोटल कितना नंबर आ गया, तीन नंबर आ गया। अब यहाँ पे हमारा क्वेश्चन बोला था कि प्रायिकता क्या होगा, तो सिंपल सा लिखिए प्रायिकता बराबर क्या होगा, जितना संख्या, कितना संख्या है, विषम संख्या तीन और कुल संख्या कितना छः, कट जाएगा क्या, एक बटे दो, तो कुल विषम संख्या का प्रायिकता कितना हो गया, एक बटे दो। अब यहाँ पे दूसरा बोल रहा है सम संख्या, एक सम संख्या होगा तो कुल सम संख्या का प्रायिकता, सम कुल सम संख्या लिखो पहले से, कुल सम संख्या निकालो, कुल सम संख्या कितना होगा, देखिए दो तीन छः ये सम संख्या है, दो तीन छः ये सम संख्या है, टोटल कितना हो गया, तीन को नंबर हो गया इसमें भी। अब यहाँ पे प्रायिकता निकाल दो, तो कुल संख्या तीन था, मतलब विषम सम संख्या तीन था और कुल संख्या छः था, कट जाएगा तो कितना, एक बटे दो हो जाएगा, बस आंसर। ये छः नंबर है जो कि मैंने आपको बताया, ये टोटल मार्क्स आपका छः देगा, ये सेक्शन वन बताएं, क्लियर है। अब आते हैं हम लोग सेक्शन बी में। अब यहाँ पे जितना भी पढ़ेंगे सेक्शन बी के क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपका है सेक्शन बी में दो अंक मिलेगा मार्क्स, इसमें प्रत्येक क्वेश्चन के लिए कितना मिलेगा, दो अंक मिलेगा। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन भी दिखा रहा हूँ कि यहाँ देखिए बिंदु पाँच और माइनस छः और माइनस एक और माइनस चार को जोड़ने वाले रेखा खंड को अक्ष के किस अनुपात में विभाजित करती है, अक्ष को किस अनुपात में विभाजित करती है। आपको नहीं समझ में आया, यहाँ पे देखिए आपके पास मॉडल क्वेश्चन है, आप उसको ध्यान से आप देख लीजिएगा एक एक करके। ये सेवन, यहाँ पे हम लोग, हम लोगों ने six number question, seven number question बताया था, अब ये जो बता रहे हैं ये एट नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक, यहाँ पे हम लोग को वैल्यू दिया हुआ है, वो निकाल के दिखाते हैं। ये इस तरह का एक लाइन खींचना है, एक पॉइंट हमारा ए दिया हुआ है, इसका नाम दिया फाइव और माइनस सिक्स, दूसरा पॉइंट दिया माइनस वन और माइनस फोर, और यहाँ पे एक पॉइंट है बीच में, इसका नाम रख देते हैं पी। जब आपको एक्स अक्ष बोला जाए, हमेशा याद रखिए जब एक्स अक्ष बोला जाए तो वाई को लेना है जीरो, दिख रहा है, और जब आपको वाई अक्ष बोला जाए तो एक्स को लेना जीरो, हमेशा याद रखिए जब एक्स अक्ष बोलेगा तो वाई को जीरो। तो यहाँ पे क्वेश्चन में हम लोग को बोल रहा है वाई अक्ष किस अनुपात में होगा, वाई अक्ष की बात कर रही है तो वाई अक्ष बोला तो एक्स को क्या लेंगे जीरो, तो यहाँ पे एक्स वाई जो होगा, एक्स हमारा जीरो हो जाएगा, वाई का वैल्यू वाई ले लेंगे, ठीक है। अब बोला किस अनुपात में, तो यहाँ पे देखिए ये एक अनुपात होता है, इसको मान लीजिएगा एम वन, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी को मान लीजिएगा एम टू।
ठीक है, ये अनुपात दिया हुआ है एम अनुपात एम टू। अब यहाँ पे देखिए ये वाला वैल्यू पहला वाला होता है एक्स वन और ये होता है वाई वन, ये होता है एक्स टू, ये होता है वाई टू, और यहाँ पे जो बचता है ये एक्स वन, ये एक्स और वाई होता है। क्लियर है? अब जब हम लोग को ये अनुपात निकालना है एम वन और एम टू, तो ये एक्स वाला वैल्यू को हम लोग को देखना है, ठीक है। तो, तो इधर भी एक्स वन और एक्स टू ही ले लेना है। तो हम लोग यहाँ पे एक्स वन की अगर बात करें तो कितना दिया फाइव, और एक्स टू की बात करें तो कितना दिया माइनस वन, और एक्स की बात करें तो जीरो, इतना ही दिया। अब यहाँ पे फॉर्मूला, अब हम लोग को निकालना है, ये एक्स दिया, एक्स का फॉर्मूला निकालने का होता है M one X two plus M two X one by M one plus M two, ये फॉर्मूला है। अब यहाँ पे इसी से हमारा क्या होगा, ये एम वन और एम टू निकाल, निकल जाएगा, इसी को निकालना है। तो यहाँ देखिए एक्स हमारा कितना दिया है जीरो, तो आप कर दो यहाँ पे zero equal to M one नहीं पता है तो एम वन रहने दीजिए, इंटू एक्स टू पता है, एक्स टू यहाँ पे देख सकते हैं कितना माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन लिख दो, plus M two, M two लिख देंगे। एक्स वन हम लोग को पता है क्या, नहीं, एक्स वन पता है कितना फाइव, यहाँ पे फाइव कर दो, पता था, ठीक है। और उसके बाद एम वन और एम टू पता नहीं है तो एम वन एम टू रहने दो। अब क्या करें, ये वाला पार्ट्स इधर ले आओ, ये पूरा पार्ट्स क्या हो जाएगा जीरो। अगर M one plus M two को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा जीरो, इधर हो गया जीरो। अब यहाँ पे इसको इससे मल्टी एम वन को माइनस वन से करेंगे तो माइनस एम वन होगा, प्लस एम टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या फाइव एम टू होगा। अब ये एम वन माइनस में इधर आ जाएगा तो क्या होगा प्लस में होगा, और इधर क्या होगा फाइव एम टू। अब देखो ये एम टू मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो क्या होगा डिवाइड जाएगा, एम वन में क्या होगा एम टू। अब यहाँ पे फाइव कुछ नहीं है तो इसके नीचे क्या होगा वन, तो अतः ये एम वन इसका बटे का मतलब अनुपात भी लिख सकते हैं एम टू बराबर ये क्या होगा फाइव अनुपात वन, इसका आंसर हो जाएगा। अगर आप इनको सॉल्व करते हैं तो आपको कितना मिलेगा दो मार्क्स। क्लियर है, ये समझ में आ गया एट नंबर क्वेश्चन। चलिए अब आते हैं हम लोग नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में। थोड़ा सा लेंदी है क्योंकि मैं एक ही वीडियो में एक सेट को क्लियर करना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि हमारे पास उस त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इसके शीर्ष पांच इतना इतना दिया, मतलब कि हमारे पास एक त्रिभुज दिया है। यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, एक त्रिभुज दिया है, इसका नाम ए, इसका बी, सी, ये शीर्ष है, ठीक है। त्रिभुज के क्या है शीर्ष है। पहले शीर्ष का जो वैल्यू दिया है कितना दिया फाइव और टू, और दूसरे शीर्ष का जो वैल्यू दिया है कितना दिया है, फोर और सेवन, और तीसरे का कितना दिया है, सेवन और माइनस फोर। ये तीन वैल्यू दिया है। अब इसका, इस त्रिभुज के क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है। अगर आपने चैप्टर सेवन का पढ़ेंगे, सेवन पॉइंट थ्री, वहीं से ये क्वेश्चन पूछा है। तो ये ए वाला पॉइंट से हम लोग एक्स वन और वाई वन, देखिए इसको एक्स वन बोलते हैं, इसको एक्स टू बोलते हैं, इसको एक्स थ्री बोलते हैं, इसको वाई वन बोलते हैं, इसको वाई टू बोलते हैं, इसको वाई थ्री। तो सिंपल से आप यहाँ पे क्या लीजिए, लिखिए कि दिया है हमारे पास, क्या दिया x one, x two, x three, five four seven, x one five, Y x two four और एक्स थ्री सेवन, फिर वाई वन, वाई टू और वाई थ्री। वाई वन की अगर बात करें तो दो हो, वाई टू की बात करें तो सेवन है, वाई थ्री की बात करें तो क्या माइनस फोर है। बस इतना आपको पता होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे फॉर्मूला होगा, इस त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। क्या करना है, एक बटे दो। अब देखिए हम कैसे याद करते हैं, पहले एक्स वन लिखते हैं, फिर इस तरह ब्रैकेट देते हैं, प्लस फिर एक्स टू लिखते हैं, फिर इस तरह का ब्रैकेट देते हैं, फिर प्लस एक्स थ्री लिखते हैं, फिर इस तरह का ब्रैकेट देते हैं, और उसके बाद लिखते हैं तेईस, मतलब कि वाई का वैल्यू लिखते हैं, X two minus Y two minus Y three, तेईस हो गया, फिर इकतीस, Y three minus Y one, इकतीस, फिर बारह, Y one minus Y two, देख सकते हैं इकतीस बारह, ये फॉर्मूला है। अब इस सब का वैल्यू पुट कर दीजिए इसमें। चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। एक बटे दो, एक्स वन, एक्स वन यहाँ कितना दिया फाइव, यहाँ पे फाइव लिखो, वाई टू, वाई टू कितना है सेवन, सेवन लिखो, वाई थ्री, वाई थ्री क्या माइनस फोर और ये माइनस प्लस फोर, फिर plus x two, x two कितना है मेरा four, plus four, Y three, Y three कितना है माइनस फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर, माइनस है वाई वन, वाई वन क्या है टू, तो minus two, plus X three, X three कितना है सेवन, सेवन लिखो, फिर वाई वन कितना दिया है, वाई वन मेरा टू, टू लिखो, फिर वाई टू कितना दिया है सेवन, तो माइनस सेवन। अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब एक बटे दो पाँच, सात और चार को जोड़ेंगे तो कितना होगा ग्यारह, तो यहाँ पे ग्यारह लिख दो, प्लस माइनस फोर और माइनस टू को जोड़ेंगे तो कितना होगा माइनस सिक्स, माइनस सिक्स लिख दो, प्लस सेवन है, दो में सात को घटाएंगे तो कितना होगा माइनस पाँच, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक बटे दो, एक पांच को ग्यारह से गुना करेंगे, ग्यारह पचे पचपन, ये प्लस और माइनस क्या हो जाएगा माइनस, और चार को छह से गुना करेंगे छह चौक चौबीस, ये प्लस और माइनस क्या होगा माइनस, सात को पांच से गुना करेंगे कितना होगा पैंतीस। अब यहाँ पे क्या करो कि एक बटे दो, पचपन। अब ये दोनों देखिए माइनस में तो ये जोड़ जुड़ जाएगा, पाँच और चार कितना हो गया नौ, तीन और दो कितना हो गया पाँच, उनसठ, ठीक है। अब एक बटे दो गुने पचपन में उनसठ घटाओगे तो क्या होगा माइनस चार, अब इसको दो से कट दो तो कितना आ जाएगा माइनस दो, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। और ये आपका नाइन नंबर क्वेश्चन था, इसको अच्छी तरीके से आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हम जैसे बनाए एज it is ऐसे बनाइएगा, एक नंबर भी नहीं कटने वाला आपका एग्जाम में। अब यहाँ पे देखिए टेन नंबर क्वेश्चन, टेन नंबर क्या क्वेश्चन का आ रहा है, ये देखिए नाइन पॉइंट का क्वेश्चन है, नाइन पॉइंट वन का मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं क्या आ रहा है। धरती पर एक मीनार ऊर्ध्वाधर खड़ी है, मीनार के पाद बिंदु से पंद्रह मीटर दूरी स्थित बिंदु के मीनार के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए क्वेश्चन सिर्फ इतना ही दिया रहेगा, फिगर बना हुआ नहीं रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कैसे फिगर बनाना है। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन क्या बोला, एक मीनार है, ठीक है, तो हम यहाँ पे एक मीनार बनाते हैं, एकदम सीधा बनाना है। ये देखिए ये मेरा एक मीनार है, ये मीनार बना दिए, इसको मान लेते हैं मीनार, मीनार की ऊंचाई। अब इसके पाद बिंदु मतलब यहाँ नीचे से, इसका जो नीचे है यहाँ से कुछ दूरी पर, यहाँ पे हम दूरी दे दिए, यहाँ से यहाँ तक दूरी इसमें दिया है कितना, पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर दूरी पे उन्नयन कोण जो बनता है, इसको मीनार को जो देखता है, यहाँ पे जो उन्नयन कोण बनता है कितना डिग्री का बन रहा है, ये साठ डिग्री का बन रहा है। अब इसका नाम दे दो ए बी सी। जब हमारे पास फिगर बन गया तो अब मीनार क्या है उसको हमको नहीं पता, हमको सिर्फ ये वाला इसका वैल्यू निकालना है, ये जो भी है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चित्र से, चित्र बनाने के बाद हम लोग यहाँ पे चित्र से लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में थीटा इक्वल टू कितना दिया है, सिक्सटी डिग्री, और यहाँ पे ए बी जो है मीनार की ऊंचाई है, मीनार की ऊंचाई यही निकालना है, और बी सी हमारा कितना दिया है, पंद्रह मीटर। अब एक चीज हमेशा याद रखिएगा, ये थीटा के सामने वाला अगर आप पढ़े होंगे ट्रिग्नोमेट्री तो पी बोलते हैं और इसको बोलते हैं बी। अब देखिए हमारे पास जो दिया हुआ है ये पंद्रह दिया हुआ और ये मीनार की ऊंचाई निकालना है, यही दोनों निकालना है, तो हमारा जो रेशियो बनता है पी बटे क्या बनता है बी। तो पी बटे बी किसका अनुपात होता है, टेन का होता है, टेन थीटा का होता है ना। तो यहाँ लिखेंगे टेन थीटा बराबर क्या होगा, पी बटे बी। अब यहाँ पे देखिए टेन थीटा, थीटा हम आपको बोले कितना लेना है, सिक्सटी डिग्री दिया है, सिक्सटी लिखो। पी का वैल्यू कितना है, पी ए बी, क्या है ए बी, यहाँ पे देख सकते हो पी का वैल्यू क्या है ए बी, तो यहाँ पे ए बी लिख दो। अब बी मेरा क्या है बी सी, क्या है बी सी, यहाँ पे कर दो बी सी।
अब देखिए टेन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, टेन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो यहाँ पे क्या कर दो, रूट थ्री कर दो। और ए बी को हम लोग क्या माने, मीनार की ऊंचाई एक्स माने एक्स लिख दो। और बी सी हमारा कितना है पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह कर दो। अब नीचे इसके कुछ नहीं तो वन लिख दो। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करने आता है, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे, एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स होगा, पंद्रह को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन रूट क्या होगा, थ्री हो जाएगा। यही होगा, इतना मीटर हो गया। तो आप यहाँ लिख सकते हैं अतः मीनार की ऊंचाई बराबर क्या, फिफ्टीन रूट थ्री मीटर, ये आंसर हो गया। ठीक है, ये टेन नंबर क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। अब आग, आगे हम लोग आते हैं eleven number question. Eleven number question क्या कर रहा है, यदि टेन ए बराबर कॉट बी हो तो सिद्ध कीजिए कि A plus B equal to कितना होगा, नाइन्टी डिग्री। बहुत ईजी है, आपको क्या करना है, यहाँ पे आंसर देखिए हम कैसे बनाते हैं। ये दिया वैल्यू, तो टेन ए बराबर टेन बी, ये हम लोग को क्या है दिया है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे आप क्या करो, ये दोनों को सॉरी एक कॉट दिया है, एक कॉट भी दिया है। अब इन दोनों से या तो इस ये टेन है तो इसको कॉट में चेंज कर दो, या तो ये कॉट है इसको टेन में चेंज कर दो। हम क्या करते हैं, इसको चेंज कर देते हैं, आ, इसको कॉट में चेंज कर, टेन में चेंज कर देते हैं। देखो ये टेन ए, इसको लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस बी, नब्बे ninety minus B, tan ninety minus B बराबर क्या होता है, कॉट बी होता है। फॉर्मूला याद रखिएगा, tan ninety minus theta equal to होता है कॉट थीटा। यहाँ पे जो होगा वही चीज होगा, तो वही चीज इसमें हम लोग चेंज कर दिए। अब यहाँ पे देखिए ये टेन टेन कैंसिल, आपको कट करके नहीं दिखाना है, ये कैंसिल हो जाता है, ऐसे आप याद रखिएगा। तो ए बराबर क्या हो गया, नब्बे माइनस बी, ये हो गया। अब बी माइनस में इधर आ जाएगा तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, A plus B equal to क्या होगा, नब्बे, माइनस था तो प्लस हो गया, A plus B equal to नब्बे। और यही तो हम लोग को प्रूफ भी करना था, देख सकते हैं ये हो गया प्रूफ। ये समझ में आ गया, उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब रहा ट्वेल्व नंबर, ये ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में क्या है, रचना है। ठीक है, यह रचना का हम एक सेपरेट वीडियो सभी सेट का बना देंगे। तो अभी हम लोग चलते हैं थर्टीन नंबर, ट्वेल्व का जो रचना वाला है, एक, एक सेपरेट, सेपरेट वीडियो बना देंगे जिसमें खाली रचना के लिए हम बता देंगे पूरे सेट का, तो उसमें देख लीजिएगा। अभी फिलहाल हम लोग थर्टीन नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, कि यहाँ पे हमारे पास पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त, मतलब कि एक बोल रहा है पाँच सेंटीमीटर वाला त्रिज्या वाला एक वृत्त है, ये हमारा वृत्त है, इसकी त्रिज्या कितना है पाँच सेंटीमीटर, ओके। और यहाँ, यहाँ से दो स्पर्श रेखा, एक इधर से स्पर्श रेखा खींचे और एक इधर से स्पर्श रेखा खींचे, और यहाँ पे कहीं यहाँ पे एक पी पॉइंट पे मिलता है, इसको यहाँ से एक मिला देते लाइन, ठीक है। इसका एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, पूरे का एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री बोल रहा है, सिक्सटी डिग्री पे झुका हुआ है क्वेश्चन में बोल रहा है। तो अब जैसे कि ये लाइन खींचेंगे ना तो ये सिक्सटी है ना, ये थर्टी होगा, ये थर्टी में दोनों डिवाइड कर देगा, याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे जहाँ पे स्पर्श करता है वो कितना डिग्री का बनाता है, कौन, नब्बे डिग्री का। तो इसका नाम ए देते हैं, इसका नाम बी देते हैं, इसका नाम ओ देते हैं। तो हम लोग को बोल रहा है कि ये स्पर्श रेखा की लंबाई जो होगा क्या होगा, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चित्र से, ठीक है। इतना बनाने के बाद आपको चित्र से लिखना है त्रिभुज O A P, O A P में, ओ ए पी में क्या देख सकते हैं कि ये थीटा है, तो थीटा के सामने वाला ये पी, ये हो जाएगा मेरा बी और ये हो जाएगा एच। अब हम लोग को ये थीटा हम लोग को यहाँ पे दिया थर्टी डिग्री, तो हम लोग को ये पी दिया हुआ है बी निकालना है, क्योंकि ये स्पर्श रेखा निकालना है। तो पी बाय बी जो वैल्यू होता है किसका होता है, टेन थीटा का। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टेन थीटा इक्वल टू क्या होगा, पी बटे बी। अब टेन थीटा हमारा कितना थर्टी, तो यहाँ पे टेन थर्टी इक्वल टू क्या लिखेंगे पी, पी के सामने वाला हमारा क्या है ए ओ, तो यहाँ ए ओ लिख दो, और बी के सामने वाला क्या है ए पी, तो यहाँ पे ए पी निकाल लिख दो। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाय रूट थ्री और ए ओ का वैल्यू हम लोग को दिया है फाइव, फाइव लिख दो, और ए पी का नहीं पता है ये क्योंकि ये स्पर्श रेखा है। क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको इनसे मल्टीप्लाई कीजिए, इनको इनसे मल्टीप्लाई और रूट थ्री को फाइव से, ए पी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए पी हो जाएगा, और फाइव को रूट थ्री से करेंगे तो फाइव रूट थ्री, ये इसका आंसर। बहुत ईजी है, ये इसको बना लीजिएगा और नोट भी करते जाइएगा। अब आते हैं हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। अब ये जो हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये प्रैक्टिस है, बहुत ही ईजी है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है फोर्टीन नंबर में कि एक थैले में एक लाल, पांच काली, तीन नीली गेंदें हैं। निशा बिना थैले के अंदर झांके उनमें से एक गेंद निकालती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि वह एक गेंद काली होगी, लाल होगी या नीली होगी। अब यहाँ पे सिंपल सा क्या है दिया है, ठीक है, पहले काल लाल बोला, कुछ भी लिख दिए, लाल गेंदों की संख्या। लाल गेंद हम लोग को कितना दिया है, एक थैले में लाल, एक लाल गेंद है। फिर काली गेंदों की संख्या, सेम चीज ये लिखना, काली गेंदों की संख्या इसमें दिया है पांच। फिर नीली गेंद बोला है, यही चीज लिखना है, डॉट डॉट से दे, नीली गेंदों की संख्या कितना दिया है तीन। अब देखिए कुल गेंदों की संख्या, सबको जोड़ दीजिए, कुल कितना गेंद होगा, पाँच तीन आठ एक नौ, टोटल गेंद कितना होगा, नौ होगा। अब पहला प्रश्न हम लोग को बोल रहा है काली गेंद, तो काली गेंद की प्रायिकता बोल रहा है क्या होगा, तो क्या होगा, जितना काली गेंद, काली गेंद कितना है पाँच, और कुल गेंद कितना है नौ, तो पाँच बटे क्या होगा नौ, पहला। दूसरा, दूसरा नंबर में हम बोल, हम लोग को बोला लाल, लाल गेंदों की, लाल गेंदों की प्रायिकता, तो कुल लाल गेंद कितना है यहाँ पे, जैसे लाल गेंद मेरा एक है और टोटल गेंद कितना है नौ, तो एक बटे कितना हो गया नौ। फिर सी नंबर हम लोग को बोला है नीली गेंद, नीली गेंद लिख-, लिखना है। अब देखिए नीली गेंद कितना है यहाँ पे तीन, तीन लिख दीजिए, और कुल गेंद कितना है नौ, तो इसका कटा तीन का तीन, तीन तीन नौ, एक बटे कितना हो गया तीन, बस आंसर। ठीक है, ये सेक्शन बी हम लोग क्लियर कर दिए और लगभग काफी टाइम भी हो गया, और भी सेक्शन सी को करते हैं। ठीक है, अब देखिए सेक्शन सी, यहाँ पे हम लोग सेक्शन सी, और ये सेक्शन सी में जो भी क्वेश्चन हम अभी आपको बताएंगे, तो सेक्शन सी में आपको फाइव नंबर क्वेश्चन के क्वेश्चन पूछे जाए, तीन अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, अब हमारे पास फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन दिया है जो सेक्शन सी में हम आपको बता रहे हैं। देखिए क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा देता हूं। कह रहा है कि सात मीटर ऊंचे एक भवन के शिखर के एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और इसके पात का अवनमन कोण पैंतालीस, टावर की ऊंचाई ज्ञात करना है। ये ज्ञात करना है, आपको समझ में नहीं आया? हाँ हम आपको समझाते हैं, समझिए। यहाँ पे बोल रहा है कि सात मीटर ऊंचे भवन है, तो भवन हम लोग यहाँ बनाते हैं। ठीक है, ये देखिए ये मेरा भवन है, ये भवन घर बना दिए, इसकी ऊंचाई कितना है सेवन मीटर। अगर मान लीजिए ये सेवन है तो इधर भी सेवन होगा। अब इसके ऊपर एक टावर लगा है, यहाँ पे हम एक टावर लगा दिए। ठीक है, ये मान लीजिए टावर की ऊंचाई है, एच मान लीजिए टावर की ऊंचाई है। अब ये, ये जो भवन है, भवन से इसका उन्नयन कोण कितना डिग्री का बन रहा है, साठ डिग्री का। अब भवन का अवनमन कोण यहाँ पे कितना बन रहा है, पैंतालीस डिग्री का। अगर ये पैंतालीस है तो ये भी क्या हो जाएगा मेरा पैंतालीस डिग्री होगा। ठीक है, याद रखिएगा, इसको आप थोड़े से स्केल से सही से बनाइएगा। ठीक है, थोड़ा जल्दी में, इसलिए हम आपको जल्दी जल्दी समझाते जाते हैं, ध्यान से समझते जाइएगा। फिर से मैं आपको बताता हूँ कि ये बोल रहा है एक भवन है, ये भवन है सात मीटर का और इसके ऊपर एक टावर खड़ा है जि-, जिसकी ऊंचाई हमको नहीं पता है। अब यहाँ पे भवन के ऊपर के शिखर से, मतलब भवन के यहाँ पे खड़ा है एक लड़का और वो टावर को भी देख रहा है, टावर को देख रहा है तो तब उस, उसका जो एंगल बन रहा है साठ डिग्री बन रहा है। और जब नीचे भवन, नीचे जमीन को देख रहा है, अब उन अवनमन कोण उसका पैंतालीस डिग्री बन रहा है। अब याद रखिएगा ये अगर पैंतालीस तो ये भी हमारा पैंतालीस होगा, इसको बोलते हैं एकांतर कोण। ठीक है, तो सब, सबका नाम आप कर दीजिए, इसका नाम देते हैं ए, इसका नाम देते हैं बी, इसका नाम देते हैं सी, इसका नाम देते हैं डी, इसका नाम देते हैं ई। अब जब आप फिगर इसको बना लीजिएगा तो ये हमारा क्या बन गया, एक फिगर बन गया। अब इस फिगर में आप क्या करना है, इस हम हम लोग लिखेंगे चित्र से, क्योंकि उतना लिखिएगा तो फंस जाइएगा। सिंपल सा आप लिखिए चित्र से, चित्र बना दिए, आप समझ जाइए क्या क्या बना है। अब चित्र में क्या है हमारा, खाली एक लिख दीजिए कि ए बी जो है मीनार की ऊंचाई है, अब जिसको हम लोग एच मान लिए, ठीक है, बस इतना ही लिखना है। उसके बाद हम लोग को जो वैल्यू दिया है बी सी बराबर हमारा क्या है, बी सी और ई डी दोनों क्या होगा मेरा सेवन होगा, क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर होगा। उसके बाद ई बी, बी ई और सी डी दोनों क्या होगा हमारा बराबर होगा, ठीक है, अभी उसको हम लोग नहीं देखना है। अब देखिए आपको क्या करना है, ये वाला त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज सी डी ई, ठीक है, त्रिभुज सी डी ई में अगर सी डी ई लेंगे तो यहाँ थीटा हमारा कितना forty five, theta equal to कितना है फोर्टी फाइव। अब देखिए हम लोग को क्या करना है, ये वाला वैल्यू निकालना है, ये वाला नीचे वाला, और ये तो आपको सात मीटर दिया हुआ है तो ये निकालना है। ये गिवन है, थीटा के सामने वाला पी होता है, ये होगा बी, तो पी और बी ये जो रिलेशन होता है किसका होता है, टेन का होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे tan theta equal to P बटे क्या बी, पी बटे बी लिखा है। अब देखिए थीटा का वैल्यू हमारा कितना है फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव लिख दिए। अब पी हमारा क्या है, थीटा के सामने वाला पी मतलब कि डी और ई हमारा पी है और बी हमारा क्या है सी डी। अब यहाँ पे अब देखिए टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन हो गया बराबर डी ई, डी ई हमारा सात दिया है और ये सी डी हमारा सी डी ही रहेगा वन। आप चाहो तो इसको क्या कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, सी डी बराबर क्या होगा, एक सेवन को एक से गुना करेंगे तो सेवन, तो सी डी बराबर हमारा क्या होगा सेवन, याद निकल गया। अब हम लोग क्या करते हैं, चूंकि सी डी बराबर ये जो सी डी जो है बी ई के बराबर होगा, इसलिए क्या होगा बी ई बराबर क्या होगा सेवन होगा, क्योंकि दोनों मिला के सेवन ही होगा, तो बी का वैल्यू क्या होगा मेरा सेवन हो जाएगा, सेवन निकाल दिए। अब इस त्रिभुज को लेंगे, त्रिभुज ए बी ई, त्रिभुज ए बी ई में, त्रिभुज ए बी ई में अगर देखा जाए थीटा कितना है साठ डिग्री, तो थीटा यहाँ पे क्या लिख दें सिक्सटी डिग्री, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए थीटा के सामने वाला इसको बोलते हैं पी और इसको बोलते हैं बी, इन दोनों का रिलेशन क्योंकि हमको ई फाइंड करना है, तो ई टेन थीटा का होगा, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे tan theta equal to P by क्या बी। अब देखिए टेन थीटा, थीटा हम लोग को कितना दिया सिक्सटी, सिक्सटी डिग्री, और पी थीटा के सामने वाला पी, पी मतलब क्या हो गया मेरा ए बी, तो यहाँ पे ए बी लिख दो।
और बी हमारा क्या होगा, बी ई, तो ये बी ई लिख दो। कोई दिक्कत? चलिए नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, टेन सिक्सटी का वैल्यू क्या आता है, one by sorry tan sixty का वैल्यू रूट थ्री होता है। और ए बी, ए बी अगर यहाँ पे देखा जाए तो ए बी का वैल्यू नहीं दिया कि क्या माने हम लोग एच, तो यहाँ पे लिख दो एच। और बी बी देखिए हम यहाँ लोग बी क्या मान निकाले हैं सेवन, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे सेवन। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं तो एक एच को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एच, सात को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन रूट थ्री, ठीक है। इसको आप इक्वेशन वन मान लो, इसको इक्वेशन टू मान लो। अब क्या करो, समीकरण एक और दो को जोड़ दो, ठीक है। या तो लिखो आ, <clears throat> समीकरण एक प्लस दो। अब यहाँ पे समीकरण ए में है हमारा बी प्लस और समीकरण दो में है एच। अब यहाँ देखिए समीकरण ए बी का वैल्यू सेवन, बी का वैल्यू सेवन दिया है और इसका वैल्यू समीकरण दो का दिया सेवन रूट थ्री। अब आप क्या करो, यहाँ पे देखिए एच और बी, सॉरी यहाँ पे एच और ये होगा बी ई, बी ई का वैल्यू हम लोग अभी निकाले हैं, ए बी का वैल्यू इतना हो गया और बी का वैल्यू सेवन रूट थ्री है, तो बी ई के जगह हम लोग ये भी लिख सकते हैं, ये सॉरी समीकरण एक और दो के नहीं जोड़ना, यहाँ पे मिस्टेक हो गया, ठीक है, इसको इसको कट कर देना। आप यहाँ पे करो, ये यहाँ पे आते हैं ए बी और बी सी को जोड़ो, मीनार की ऊंचाई जो है अतः करके, अतः मीनार की ऊंचाई क्या होगा, ए बी या तो A B plus B C ये होगा। अब ए बी, ए बी का वैल्यू हम लोग, ए बी का वैल्यू जो हम लोग निकाले हैं, जो एच दिया हुआ था, ये एच था ना, ये एच सेवन रूट थ्री, तो यहाँ पे लिख दो seven root three plus B C का वैल्यू, बी सी का वैल्यू यहाँ पे देखिए कितना दिया है सेवन, तो यहाँ पे सेवन लिख दो। अभी इसमें भी सेवन, इसमें भी सेवन, सेवन कॉमन निकाल दो, रूट थ्री प्लस क्या हो जाएगा वन, और यही होगा मीनार की ऊंचाई आंसर। क्लियर है। यहाँ पे हम लोगों ने फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन तक सॉल्व किए। अब आगे हम लोग आते हैं seventeen number question, sorry fifteen के बाद sixteen number question. Sixteen number question क्या कह रहा है उसको देखिए, यहाँ पे बोल रहा है एक खिलौने की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले अर्धगोले पर अध्यारोपित है। उस खिलौने का संपूर्ण ऊंचाई 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है? अब देखिए हम आपको बताते हैं कैसे आपको बनाना। हमारे पास एक खिलौना दिया हुआ है, ठीक है। खिलौना कैसा, एक नीचे अर्धगोला है इस टाइप का, इसके ऊपर एक शंकु बना हुआ है इस तरह का। अभी अर्धगोले का जो त्रिज्या है 3.5 दिया है और शंकु का भी वही दिया है, और ये शंकु का ऊंचाई हो गया। अब ये और यहां से यहां तक का खिलौने का ऊंचाई 15.5 दिया हुआ है, ठीक है। अब हमको यहाँ पे निकालना है खाली इस शंकु का ऊंचाई, अगर आपको निकालना होगा तो देखिए अर्धगोला है, अगर ये 3.5 इधर है तो त्रिज्या इधर भी 3.5 होगा, तो 15 में 3.5 घटाएंगे तो ये वाला जो हमारा होगा शंकु की ऊंचाई हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे दिया है। अब देखिए यहाँ पे देखिए अर्धगोला गोला है, उसी के ऊपर शंकु भी है, जो शंकु का त्रिज्या होगा वो अर्धगोला का भी त्रिज्या होगा, तो दिया है। तो यहाँ पे लिखना है शंकु की त्रिज्या बराबर क्या होगा, अर्धगोले की त्रिज्या, दोनों क्या होगा 3.5 ही होगा, आर बराबर, दोनों का तो वैल्यू एक ही है। और खिलौने का संपूर्ण ऊंचाई कितना दिया है 15.5, ये देख सकते हैं, ये दिया हुआ है, दिख रहा है 15.5 दिया है। अब अगर हम लोग निकालना चाहते हैं, अब हम लोगों को क्या करना है कि ये जो शंकु की ऊंचाई वो निकालना है। तो शंकु की ऊंचाई इसको हम लोग एच मान लेते हैं। तो ये सब संपूर्ण ऊंचाई था कितना 15.5 में, ये 3.5 को क्या करना माइनस कर देना है, तो आंसर कितना आएगा हमारा 12, कि साढ़े पंद्रह में साढ़े तीन घटाएंगे तो कितना होगा 12 आएगा, तो ये हमारा 12 हो गया। लेकिन अब देखिए वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने बोला है, तो इसका ये वाला ऊंचाई, इसको कहते हैं तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई निकालना होगा, शंकु का तिर्यक ऊंचाई। तो यहाँ लिखाना है शंकु का तिर्यक ऊंचाई, मतलब कि एल बराबर हम लोग को निकालना होगा, एच का तो जरूरत नहीं था, एच निकालना पड़ता है मजबूरी में, तो आर स्क्वायर प्लस क्या होता है एच स्क्वायर, यहाँ पे फॉर्मूला पुट करेंगे इसीलिए। अब देखिए आर हमारा कितना दिया है, अभी जस्ट हम आपको बताएं 3.5, यहाँ देखिए 3.5 है, प्लस एच हम लोग कितना लिया 12 का स्क्वायर। अब देखिए 3.5 का स्क्वायर करेंगे कितना का 1225, मतलब बारह पॉइंट ट्वेंटी फाइव प्लस बारह बारह चौवालीस। अब इन दोनों को आप जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ कितना होगा चार दो छः, एक सौ छप्पन पॉइंट दो सौ पच्चीस, एक सॉरी पच्चीस। अब इसका रूट निकालना है, कैसे रूट निकालेंगे यहाँ पे हम बताते हैं। देखिए बारह एक सौ छप्पन और पच्चीस, यहाँ पे हम बना के दिखाते हैं, ठीक है, कैसे करना है। अभी यहाँ पॉइंट है, दो अंक इधर से टिक करना है, ठीक है, वन बार में वन, एक को एक से पढ़ेंगे एक, तो कट गया, तो एक आ गया। अब इन दोनों को जोड़ेंगे दो, अब एक साथ दो अंक उतारते हैं वर्गमूल निकालने के लिए, छप्पन होगा, कितने बार में? दो बार में। यहाँ पे भी दो लिख दो, दो दूना चार, दो दूना चार, चौवालीस हो गया। तो चार में छः में चार गया दो, पाँच में चार गया एक, दो दूना चार, दो एकम दो। अब देखिए पॉइंट है तो यहाँ पे पॉइंट दीजिए, फिर पच्चीस एक साथ उतरेगा तो कितने बार में? पाँच बार में, पाँच बार में आप कटाओगे तो बाईस पच्चीस आ जाएगा, एक कट गया। तो इसका अगर वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो गया? बारह पॉइंट फाइव। तो देख सकते हैं हम लोग एल भी निकाल लें, सब कुछ निकल गया। अब यहाँ पे एक फार्मूला लगाना है, संग खिलौने का, खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो अगर संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है तो सबसे पहले आपको निकालना है शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पहला हो गया। दूसरा अर्धगोला नीचे है तो नीचे अर्धगोले का, गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए शंकु का क्या होता है? पाई आर एल, और इसका अर्धगोले का क्या होता है? Two pi are square. ये वाला फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। अब आगे चलिए हम लोग यहाँ पे करके दिखाते हैं। अभी हमने आपको फॉर्मूला बताया, क्या क्या बताया? Pi R L plus two pi R square. अब यहाँ पे देखिए दोनों का आर तो सेम ही था, चाहे आप आ, आ, ये अर्धगोले का ले, ले लें या तो शंकु का ले लें, तो पाई आर पाई आर दोनों से कॉमन निकालेंगे। तो इससे पाई आर कॉमन निकालें तो एल बचा, और इसमें से टू पाई कॉमन निकल टू बचा, और आर स्क्वायर है मतलब एक आर निकाल दिया तो एक आर यहाँ बचा। अब देखिए पाई का वैल्यू बाईस बटे सात, आर का वैल्यू अभी जस्ट हम आपको बताया कि आर का वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव लेना है और एल का वैल्यू बारह पॉइंट पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री पॉइंट इसको बारह पॉइंट पाँच कर देते हैं, एल का वैल्यू प्लस दो गुना आर का वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव। अब यहाँ देखिए बाईस बटा सात गुने बारह पॉइंट पाँच जोड़, अब देखिए दो गुण को साढ़े तीन थ्री पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन आएगा। अब देखिए बाईस, सॉरी यहाँ पे आर, आर यहाँ पे है ही, ठीक है, आर इसको लेके चलना है, बाईस बटे सात। अब यहाँ आर का वैल्यू कितना है थ्री पॉइंट फाइव, यहाँ पे पुट कर देंगे, यहाँ पे भूलना नहीं है, आर भी है साथ में, ठीक है। बारह पॉइंट पाँच और सात को जोड़ेंगे तो उन्नीस पॉइंट कितना होगा पाँच। अब देखिए इसको सात पचे पैंतीस, जीरो पॉइंट फाइव आएगा। तो यहाँ पे देखिए बाईस गुना जीरो पॉइंट फाइव गुना उन्नीस पॉइंट फाइव, अब इन दोनों को गुना करेंगे, 0.5 का मतलब होता है आधा, तो बाईस, बाईस का आधा कितना होगा, ग्यारह, ग्यारह गुना उन्नीस पॉइंट पाँच। अब इन दोनों को गुना कर दो, उन्नीस पंचानवे को ग्यारह से गुना करेंगे तो एक सौ पंचानवे, फिर एक सौ पंचानवे। अब गुना करना पाँच नौ पाँच चौदह दस एक ग्यारह एक दो, कितना हो जाएगा इक्कीस पैंतालीस, और एक अंक के बाद पॉइंट था, एक अंक के बाद पॉइंट दीजिए सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हमारा हो गया सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, क्लियर है। अब आते हैं हम लोग सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। चलिए सेवनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको समझते हैं। यहाँ पे बोल रहा है एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े हैं और शंकु के आकार का है, जिनकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर तथा शंकु की ऊंचाई, ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर है, मतलब कि दोनों बराबर है, ठीक है, त्रिज्या भी और ऊंचाई भी दोनों बराबर है, तो ठोस का आयतन निकालना है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या बोल रहा है, एक अर्धगोले पर, ये एक अर्धगोला है, सेम फिगर बनेगा पीछे वाला जैसा, एक अर्धगोला है और इसी के ऊपर एक शंकु अध्यारोपित है। अभी इसकी त्रिज्या जो है वन सेंटीमीटर है, कितना, वन सेंटीमीटर। उसके बाद इसके ऊपर जो शंकु की ऊंचाई है, शंकु की जो ये ऊंचाई है ये भी एक ही सेंटीमीटर है, ओके। अब इसका आयतन निकालना है, इस पूरे जो खिलौना है या तो ठोस है इसका आयतन निकालना है। तो यहाँ पे लिखेंगे शंकु का त्रिज्या बराबर, जो शंकु का त्रिज्या है वही क्या होगा, अर्धगोले का भी त्रिज्या होगा, अर्ध गोले का त्रिज्या, मतलब आर बराबर हमारा एक सेंटीमीटर दिया है, एक सेंटीमीटर लिख देते हैं। और हम लोग को शंकु की ऊंचाई जो है, शंकु का ऊंचाई ये भी हमारा एक सेंटीमीटर दिया है, क्लियर। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हम लोग को आयतन निकालने बोला है, इसलिए इसकी तिर्यक ऊंचाई नहीं निकालना होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे ठोस का आयतन, डायरेक्ट लिखो ठोस का आयतन। ठोस का आयतन क्या होगा, शंकु का आयतन प्लस अर्ध गोले का आयतन, यही दोनों को कर रहे हैं। आपको शंकु का आयतन याद होना चाहिए, one by three pi r square h शंकु का आयतन होता है, और अर्धगोले का आयतन होता है दो बटे तीन पाई आर क्यूब. अब यहाँ पे देखो कि वन एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन पाई रहने दो, आर आर कितना है एक ही है, और एक का स्क्वायर कर दो, एच कितना है, एच भी एक ही है, प्लस दो बटा तीन, अब दो यहाँ पाई, आर कितना है एक, एक का क्यूब कर दो। अब सिंपल एक बटा तीन पाई, एक का स्क्वायर एक, एक का वैल्यू एक, प्लस दो बटा तीन पाई, वन का क्यूब करेंगे तो कितना होगा वन। अभी किसी भी संख्या को वन से गुना करोगे वही होगा, तो ये पूरा वन से गुना करेंगे एक बटे थ्री पाई प्लस इसका क्या होगा तो दो, दो बटे थ्री पाई। अभी क्या करो, इन दोनों का एलसीएम करो, तो इन दोनों का एलसीएम करोगे थ्री होगा, तो इधर कितना हो गया वन पाई और इधर होगा टू पाई, दो पाई और एक पाई कितना होगा तीन पाई बाय तीन, तीन तीन कट गया कितना हो गया पाई, और इसको सेंटीमीटर क्यूब में लिख दूं आंसर। बस जैसे मैं बता रहा हूं वैसे आपको बनाते जाना है। ये सेवनटीन नंबर क्वेश्चन था, ये क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग eighteen number question, eighteen number question, eighteen number question में क्या कह रहा है कि हम लोग को, हम लोगों के पास ये कुछ आंकड़ा दिया गया है, ठीक है। देखिए निम्नलिखित माध्य निकालना है, जीरो दस दस बीस इस तरह दिया हुआ, बारंबारता दिया है, माध्य निकालना है। चलिए हम आपको बताते हैं कैसे माध्य निकालना है। यहाँ पे हम लिखते जाते हैं जो वैल्यू दिया है, ठीक है। आपको क्या करना है, सिंपल से इस तरह सी आई निकालना है, क्लास इंटरवल। अब क्लास इंटरवल हम लोग को कितना दिया है, जीरो से दस, फिर दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस और चालीस से पचास, इतना हम लोग को दिया है क्लास इंटरवल, चालीस से पचास। अब यहाँ एफ आई मतलब बारंबारता लिख लेना है। बारंबारता कितना दिया, पाँच आठ दस तीन, उसके बाद यहाँ पे कुछ छूट गया क्या, पाँच आठ, फिर दस, यहाँ देखिए बीस से तीस है, यहाँ पे तीस से चालीस, चालीस से पचास, एक पचास से साठ छूट गया था, ठीक है। यहाँ पे होगा आठ और फिर यहाँ पे छः। अब आपको निकालना क्या है, एक्स आई। एक्स आई क्या है, एक्स आई निकालने का क्या फॉर्मूला है कि यहाँ पे इन दोनों को जोड़िए, जीरो और दस को जोड़ेंगे तो कितना होगा दस, और उसको दो से भाग कर दिए तो दस को दो से भाग करेंगे पाँच, फिर इन दोनों को जोड़िए, दस और बीस को जोड़िए कितना होगा तीस, तीस को दो से भाग करेंगे कितना होगा पंद्रह, ठीक है। और इजी वे से बताते हैं, इन दोनों का अंतर देख लेना कितना है, इन दोनों का बीस और दस, तीस का अंतर कितना दस, सब में दस दस का अंतर होगा, दस दस जोड़ते जाए, पंद्रह में दस जोड़ेंगे पच्चीस, पच्चीस में दस जोड़ेंगे पैंतीस, पैंतीस में दस जोड़ेंगे पैंतालीस, पैंतालीस में दस जोड़ेंगे कितना होगा पचपन।
अब यहाँ पे ये दोनों का multiply F I into X I, F I into X का एक्स आई का मतलब ये दोनों को गुना करना है। पाँच को पाँच से गुना करेंगे पच्चीस, पंद्रह को आठ से गुना करेंगे एक सौ बाईस, पंद्रह एक सौ बीस हो जाएगा। पच्चीस को दस से गुना करेंगे अढ़ाई सौ, पैंतीस को तीन से गुना करेंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन दिया नौ एक सौ पाँच। फिर आपको क्या करना, पैंतालीस को आठ से गुना करेंगे कितना होगा, तो आठ पंचे चालीस की शून्य, आठ चौक बत्तीस और चार छत्तीस। फिर क्या करना है, इसको छप्पन से तीस, छप्पन से तीस और तीन तैंतीस। तो यहाँ होगा, अब इसको जोड़ देना F I into X I, इसको कहते हैं summation of F I into X I. इसका मतलब होता है सबको क्या करना, जोड़ना। इस सबको जोड़ के लिख बताइए कितना होगा। तो देखिए पाँच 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 दस, दस की शून्य, हाथ में रहा एक, छः और तीन नौ, नौ और पाँच चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह एक उन्नीस, ठीक है। अब हाथ में रहा एक, तीन तीन छः, छः एक सात, आठ नौ दस और एक कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह से कितना हो गया नब्बे। उसी प्रकार इसको भी जोड़ना है, समेशन ऑफ एफ आई, इसको भी जोड़ना है। आठ और छः कितना हो गया चौदह, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह और दस कितना हो गया सत्ताईस, सत्ताईस और आठ कितना हो गया पैंतीस, पैंतीस और पाँच कितना हो गया चालीस। इतना जोड़ लिए। अब आपको क्या करना, माध्य निकालना है। माध्य बराबर इसको एक्स डैश से भी डिनोट करते हैं, तो summation of F I by X I बटे समेशन ऑफ एफ आई, ये जोड़ना है। अब ये वाला देखिए कितना है ग्यारह सौ नब्बे, इसका वैल्यू यहाँ पे ग्यारह सौ नब्बे दिया है और इसका वैल्यू यहाँ पे हमारा कितना होगा चालीस। अब इसको कट कर दो तो एक, एक सौ उन्नीस बटे चार। अब एक सौ उन्नीस को चार से भाग कर दो, चार दूना आठ तीन, उनचालीस हो गया। अभी कितना से करेगा नौ चौक छत्तीस, बचा कितना तीन, पॉइंट देंगे तो जीरो, सात चौक अट्ठाईस, फिर कितना आएगा दो जीरो, चार पंचे बीस, कट गया। तो कितना आ गया उनतीस पॉइंट पचहत्तर आंसर कितना हो गया उनतीस पॉइंट पचहत्तर। यहाँ पे एक सौ उन्नीस को चार से करेंगे भाग, ठीक है, आ, चार दूना आठ, तीन हो गया उनचालीस, नौ चौक छत्तीस, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम लोग आते हैं एटीन नंबर, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, और ये नाइनटीन नंबर क्वेश्चन इस मॉडल सेट का लास्ट क्वेश्चन है। फिर यहाँ पे बोल रहा है हम लोग को माध्यिका निकालने के लिए, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या कर रहा है, माध्यिका निकालिए, ठीक है। माध्यिका कैसे निकालते हैं, फिर उसी तरह आपको करना है, क्लास इंटरवल निकालना है, सी आई जो जो दिया है हम लोग को, ऐसे करके सीधा लाइन खींचना है।
दस, पच्चीस पच्चीस, चालीस चालीस, पचपन पचपन, सत्तर सत्तर, पचासी पचासी, एक सौ। ये हम लोग को दिया है। और फिर एफ आई भी हम लोग को दिया है। एफ आई कितना दिया है? दो, तीन, सात, छः छः छः, इतना दिया हुआ। अब सिंपल सा यहाँ पे आपको सी एफ निकालना होगा। माध्यिका निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, सी एफ निकालना होगा। ठीक है, सी एफ निकालने का क्या फॉर्मूला है, ये दो है, दो लिखिए। उसके बाद इसको जोड़ते हैं, दो में तीन जोड़ेंगे कितना होगा पाँच, फिर पाँच में सात को जोड़े, सात पाँच कितना हो गया बारह, बारह में फिर छः जोड़े कितना हो गया अट्ठारह, अट्ठारह में फिर ये छः जोड़े कितना हो गया चौबीस, चौबीस में फिर ये छः जोड़े कितना हो गया तीस। अब ये ये तीस हो गया और अब इसको भी जोड़िएगा तो वही होगा, कितना आएगा तीस। तो इसको हम लोग एन बोलते हैं, यहाँ पे क्या बोलते हैं एन। अब, अब देखिए यहाँ पे एक चीज क्या हो गया हमारा एन हो गया। अब इन सबों में सबसे अधिक बार क्या आया है, कि सबसे अधिक बड़ा कौन सा है, सात है। ये वाला हमारा क्या हो जाएगा एफ। ठीक है, बस इसके सामने इधर जाइएगा तो ऊपर वाला हो जाएगा मेरा सी एफ। ठीक है, बस इसके सामने वाला आइएगा तो इसका हो जाएगा एल। तो आपको यहाँ पे क्या क्या लिखना है कि हमारे पास एन था, एन बटे टू करना है, तो तीस बटे दो कितना हो गया पंद्रह। पहला तो हमारा एन बाई टू निकल गया। दूसरा हम लोग को एफ ज्ञात करना है, एफ यहाँ पे देख सकते हैं कितना है सात। दूसरा हम लोग को सी एफ चाहिए, सी एफ कितना है पाँच। उसके बाद हम लोग को एल चाहिए, एल कितना है चालीस। ठीक है, उसके बाद एक एच चाहिए, एच मतलब कि इन दोनों का अंतर, किसी का अंतर निकालो, पचास और सत्तर, इन दोनों का अंतर करो, जीरो, कितना का अंतर चल रहा है बीस। ठीक है, बीस का ही चल रहा है, नहीं पंद्रह का चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे पचपन था, ये पंद्रह का अंतर चल रहा है। तो एच हमारा कितना गया पंद्रह। एफ आपको सबसे पहले निकालना, जो सबसे बड़ा होगा एफ हो जाएगा। एफ के सामने वाला इधर पीछ बाएं जाइएगा, जो पहला वाला होगा इधर वाला एल होगा, इसके इधर ऊपर वाला सी एफ हो जाएगा और इन दोनों बीच का अंतर एच हो जाएगा और सबको जोड़ने के बाद एन हो जाएगा। अब यहाँ पे फार्मूला पुट करते हैं, माध्यक या माध्यिका जो भी बोले, माध्यिका का फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C F बटे एफ इंटू एच। अब देखिए एल हमारा कितना है, यहाँ पे देखिए एल हमारा चालीस, एन बाई टू कितना है पंद्रह, सी एफ कितना है देखिए पाँच, एफ कितना है सात और एच कितना है पंद्रह। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, चालीस प्लस पंद्रह में पाँच गया दस बटे सात गुना पंद्रह, अब एक काम करो, चालीस प्लस ये दोनों को जोड़ेंगे कितना, डेढ़ सौ बटे सात। अब डेढ़ सौ को सात से भाग कर दो, सात दूना चौदह, एक जीरो, सात एकम सात, तीन पॉइंट जीरो, सात चौक अट्ठाईस, फिर दो, फिर दो, सात दूना चौदह। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, चालीस प्लस और इसका वैल्यू हो गया इक्कीस पॉइंट फोर टू, ठीक है। अब यहाँ पे अगर इसको राउंड अप कीजिएगा तो इक्कीस पॉइंट फाइव कुछ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ हो गया एक दस निकला तो यहाँ पे निकालेंगे दस, जीरो में एक गया, जीरो प्लस एक कितना गया, एक चार दो छः, इतना इसका आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या किए, जो भी प्रोसेस था यहाँ पे मैंने पहला सेट जो था ख़त्म कर दिए, ये क्लियर है। तो सेट नंबर वन हम लोग क्लियर किए इस पार्ट में, और लगभग एक घंटा से प्लस वीडियो बन गया, जिसमें एक क्वेश्चन मैंने आपको छोड़ा है रचना से, वो मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट दोस्तों तक भी शेयर कर दीजिएगा। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए बाय।